हेलो फ्रेंड जस किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वाधिस मिठाई जो कि मैंने सिर्फ दूद और पनीर से बनाई है मिठाई बनाने से पहले मेरी आप से रिक्वेस्ट है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए मिठाई बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले मैंने ग्यास होन करके एक पैन रखा है अब मैं उस पर आधा लिटर दूद डाल रही हूं दूद को हमें तब तक पकाना है जब तक कि दूद पक कर आधा रह जाए यह मैंने 200 ग्राम परीर को ग्रेट कर लिया है अब इसे खूले बर्तन पर डाल कर अच्छी तरह मैस कर लेंगे और यहां दूद पक कर आधा हो चुका है अब हम इस पर पनीर डालेंगे उपर से मैंने मलाई डाली है हरी लाइची डालें और इसे पकने दे यह देखें दूद पक चुका है अब इस पर मैंने दो चम्माच चीनी डाली है मीठा आप अपने स्वाज के अनुसार डालें अच्छी तरह से दूद को सुकने तक पका लें अब इसे खूले से बर्तन पर डाल कर ठंडा होने पर लड्डू बना लें तो लीजिए हमारे लड्डू बनकर तयार है आप एक बार जरू ट्राइ करें ये खाने में बहुत हिस्वादिस्ट होते हैं अच्त पूर बोच अधियो हाओ प्याओ नग्याओ च्छी तरह जाएं पूस्प्सराव झाएं